नमस्कार, मैं श्रुति झा। आज है छह जनवरी। आइए जानते हैं बिहार की पच्चीस बड़ी खबरों को। स्कूल बंद रखने की अवधि बढ़ी। ठंड के असर को देखते हुए patna के जिलाधिकारी कुमार रवि ने स्कूल को बंद करने की तारीख को और आगे बढ़ा दिया है, जिसके तहत स्कूल जो कि छह जनवरी को खुलने वाला था, अब वह आठ जनवरी तक बंद कर दिया गया है। उन्होंने यह साफ साफ कहा है कि ठंड का असर अगर इसी तरह बरकरार रहा तो यह तारीख आगे भी बढ़ाई जा सकती है। ज्ञात हो, जिलाधिकारी कुमार रवि का यह आदेश सभी सरकारी और गैर सरकारी स्कूल के कक्षा एक से लेकर आठ तक के विद्यार्थियों के लिए ही है। बिहार की झांकी नहीं भेजने पर बोले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार। गणतंत्र दिवस के अवसर पर नई दिल्ली में बिहार की झांकी नहीं भेजने के फैसले पर आखिरकार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का बयान आया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि छब्बीस जनवरी को बिहार की झांकी का गणतंत्र दिवस के कार्यक्रम में उपस्थित नहीं होने से क्या फर्क पड़ता है। उन्नीस जनवरी को बिहार में जल जीवन हरियाली कार्यक्रम के लिए आयोजित की जाने वाली श्रृंखला को देखकर लोगों को वैसे भी हमारे इस यात्रा का पता चल जाएगा। इसके साथ ही उन्होंने विपक्ष द्वारा लगातार केंद्र सरकार द्वारा जल जीवन हरियाली यात्रा की झांकी को मना करने की बात पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने साफ साफ कहा है कि विपक्ष को जो बोलना है बोले। बिना पूंजी के औरंगाबाद के सुमित ने बनाई अपनी कंपनी। एक वक्त ऐसा था जब पैसों के अभाव के कारण औरंगाबाद के सुमित को पूरी पढ़ाई को छोड़ना पड़ा था और अब एक ऐसा समय है जब वो बड़ी संख्याओं में युवाओं को नई राह दिखा रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, सुमित ने अठारह साल की उम्र में वेब गैक्स नामक कंपनी बनाई। दो साल होते होते यह कंपनी दिल्ली में स्थापित भी हो गई। इतना ही नहीं, यह कंपनी अभी रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर बड़े प्रोजेक्ट पर काम भी कर रही है। दस मुखियाओं को उनके पदभार से किया गया मुक्त। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सात निश्चय योजना में हो रही अनियमितता को लेकर सरकार ने बिहार के लगभग दस मुखियाओं पर सख्ती से पेश आने का निर्णय लिया है, जिसके तहत मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की इस योजना में हुए फेरबदल के कारण दस मुखियाओं को उनके पद से मुक्त करा दिया गया है। इसके साथ ही उन्हें आने वाले पांच सालों तक किसी भी चुनाव का हिस्सा बनाने से भी मना कर दिया गया है। जूता पहने परीक्षार्थियों को इंटर परीक्षा देने की नहीं मिलेगी अनुमति। उक्त दिशा निर्देश बिहार बोर्ड ने जारी की है, जिसके तहत कुछ ही समय बाद होने वाले इंटर परीक्षा के लिए सख्ती दिखाते हुए यह ऐलान किया गया है कि किसी भी परीक्षार्थी को परीक्षा सदन में जूता पहनकर एंट्री नहीं दी जाएगी। इतना ही नहीं, बिहार बोर्ड ने सभी स्कूल को परीक्षा के दौरान बरती जाने वाली सख्ती के बारे में जरूरी दिशा निर्देश जारी कर दिया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने तीन जिलों में की अपनी जल जीवन हरियाली यात्रा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के छठे चरण की जल जीवन हरियाली यात्रा शुरू हो चुकी है, जिसकी शुरुआत बिहार के Begusarai जिले से हुई थी। इसके पश्चात मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बिहार के अन्य तीन जिले सहरसा, सुपौल और Madhepura का भ्रमण करने पहुंचे, जहां उन्होंने अपनी यात्रा की सभा को संबोधित करते हुए कहा है कि जल जीवन हरियाली यात्रा के मॉडल की चर्चा पूरे देश विदेश में हो रही है। यहां तक कि बिहार के इस मॉडल को केंद्र सरकार भी अपना रही है।
सोलह जनवरी को अमित शाह आएंगे patna. केंद्रीय मंत्री और भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह सोलह जनवरी को बिहार दौरे पर पहुंचने वाले हैं, जिसके तहत वह बिहार की राजधानी patna में पहुंचेंगे। इसके पश्चात वह वैशाली में एक जनसभा को संबोधित करेंगे, जिसकी तैयारी प्रशासनिक स्तर पर पूरी हो चुकी है। खबरों की माने तो गृह मंत्री अमित शाह का यह दौरा एन आर सी और सी ए ए के मुद्दे पर लोगों को जागरूक करने के लिए होगा। नौ जनवरी से पहले ठंड से राहत मिलने की कोई खबर नहीं। ऐसा लगभग पंद्रह साल बाद हुआ है जब ठंड लोगों की परेशानी का सबब बना हुआ है, लेकिन यह परेशानी आने वाले नौ जनवरी तक बनी रहेगी, क्योंकि मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार ठंड से अभी राहत मिलेगी कोई उम्मीद नहीं जताई जा रही है। इसके साथ ही मौसम विभाग ने यह साफ कहा है कि नौ जनवरी तक कई जिलों में बारिश होने की संभावना है। अब महिला ट्रैफिक पुलिस जवानों को नहीं होगी शौचालय की परेशानी। महिला ट्रैफिक पुलिस जवानों के लिए खुशखबरी, किसी भी महिला ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर्स को शौचालय की तलाश में इधर उधर नहीं जाना होगा, क्योंकि बिहार सरकार ने ड्यूटी पर तैनात महिला ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर्स के लिए ट्रैफिक पोस्ट के पास ही शौचालय का निर्माण करवाने का निर्देश दिया है, जिसका काम कल यानी कि पाँच जनवरी से शुरू हो चुका है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, ये जानकारी प्रमंडलीय आयुक्त संजय अग्रवाल ने दी है। नीति आयोग ने एक बार फिर खोली बिहार की पोल। नीति आयोग ने हाल ही में लगभग सभी राज्यों का साल दो हज़ार उन्नीस बीस का सतत विकास का रिपोर्ट कार्ड जारी किया था। इसके अनुसार नीति आयोग ने यह साफ कहा है कि बिहार में गरीबी हटाने के लिए और पंद्रह साल का समय लगेगा। नीति आयोग द्वारा जारी की गई इस रिपोर्ट में बिहार को सौ में से मात्र तैंतीस अंक ही प्राप्त हुए हैं। वहीं अगर हम राज्य में बी पी एल आबादी की बात करें तो इसमें इक्कीस प्रतिशत का इजाफा हुआ है। केंद्र सरकार ने जारी की स्वतंत्रता सर्वेक्षण की सूची। केंद्र सरकार ने हाल ही में स्वच्छता सर्वेक्षण की दूसरी और तीसरी तिमाही के आंकड़ों की सूची जारी कर दी है, जिसके तहत बिहार के सिवान जिले को राष्ट्रीय स्तर पर तीन सौ तिरानवां रैंक प्राप्त हुआ है। वहीं राज्य स्तर पर इसे ग्यारहवां स्थान प्राप्त हुआ है। इसके साथ ही बिहार के औरंगाबाद जिले को नौवां स्थान प्राप्त हुआ है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, स्वच्छता सर्वे में देश भर के कुल तीन हजार नौ सौ इकहत्तर शहरों को सम्मिलित किया गया है। अब हर साल बिहार में आठ लाख पौधे लगाए जाएंगे। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इन दिनों जल जीवन हरियाली यात्रा को सफल बनाने के लिए पूरी प्रतिबद्धता के साथ काम कर रहे हैं। इसी क्रम में अब वन विभाग भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के इस योजना में भागीदारी करने वाला है, जिसके तहत साल दो हज़ार बीस में वन विभाग हर पंचायत में लगभग बाईस सौ पेड़ लगाने का काम करेगा, जिससे कि एक साल में सभी पंचायतों को कुल मिलाकर आठ लाख पौधे लगाए जाएंगे। लालू यादव ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर एक बार फिर कसा तंज। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव एक भी मौका नहीं छोड़ते हैं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को आड़े हाथों लेने का। एक बार फिर से उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर तंज कसते हुए कहा है कि नीति आयोग ने बिहार सरकार के विकास के दावों का सच सामने ला दिया है, जिसके तहत बिहार को जीरो बटा अंडा दिया गया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार थोड़ा उनसे भी अपने पंद्रह साल का रिकॉर्ड चेक कर लें, ये करेगा या खाली पोस्टर में ही फरफराइएगा। जब पंख ना हो तो उड़ने की जिद नहीं करते मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी।
सभी दरोगा भर्ती की प्रारंभिक परीक्षा होगी अपने निर्धारित समय पर ही। बिहार के सभी दरोगा भर्ती के परीक्षार्थियों के लिए अहम सूचना। बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग ने सभी परीक्षार्थियों को सूचित करते हुए ऐलान किया है कि दरोगा भर्ती के लिए होने वाली प्रारंभिक परीक्षा रद्द नहीं होगी और अपने निर्धारित समय पर ही होगी। इसके साथ ही आयोग ने यह साफ साफ किया है कि प्रश्न पत्र लीक की खबर गलत और बेबुनियाद है। साथ ही साथ इस परीक्षा का रिजल्ट जनवरी के अंत अंत तक जारी करने का भी आश्वासन दिया गया है। डुमरांव महाराज कमल बहादुर ने दुनिया को कहा अलविदा। देश की पहली संसद के सांसद और बिहार के डुमरांव राज के अंतिम महाराजा कमल सिंह ने दिल्ली में अपनी आखिरी सांस ली है और तिरानवे साल की उम्र में इस दुनिया को अलविदा कह दिया है, जिस पर कई सांसदों ने अपनी श्रद्धा सुमन व्यक्त की है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, कमल सिंह आजादी के बाद पहले आम चुनाव में शाहाबाद से सांसद निर्वाचित हुए थे। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपनी उपलब्धियों का छपवाएंगे किताब। राजनीति में चुनाव से पहले अक्सर सभी राजनेता अपनी अपनी उपलब्धियों की सूची तैयार करवाते हैं। इसी क्रम में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पहले पोस्टर द्वारा अपनी उपलब्धियां गिनवाते थे, अब किताब के जरिए लोगों तक अपने द्वारा किए गए काम को पहुंचाएंगे, जिसके तहत जल्द ही मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की उपलब्धियों पर लगभग ढाई सौ पन्नों का किताब छपकर तैयार हो जाएगी। मंत्री नीरज कुमार ने तेजस्वी यादव को पढ़ने की दी सलाह। जदयू के सूचना एवं जनसंपर्क मंत्री नीरज कुमार ने तेजस्वी यादव पर एक बार फिर से उन पर टिप्पणी करते हुए उन्हें सलाह दी है, जिसके तहत उन्होंने नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव को एक चिट्ठी भेजी है। इतना ही नहीं, चिट्ठी के साथ साथ उन्होंने तेजस्वी यादव के लिए आदर्श मनोहर पोथी और ऑल इन वन नामक किताब भी भेजी है। इसके साथ ही साथ उन्होंने कहा है कि भले ही हम राजनीतिक विरोधी हैं, मगर किसी को सलाह देना हमारा धर्म है। बिहार पुलिस परीक्षा में गलत जवाब देने पर नहीं कटेंगे अंक। सिपाही भर्ती के लिए सभी ग्यारह हजार आठ सौ अस्सी पदों पर होने वाली परीक्षा के लिए एक अहम सूचना जारी की गई है, जिसके तहत केंद्रीय चयन परिषद ने यह साफ कर दिया है कि इस परीक्षा में गलत जवाब देने पर किसी प्रकार के अंक की कटौती नहीं होगी। वहीं सही जवाब देने के लिए एक अंक दिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, सिपाही बहाली की यह परीक्षा बारह और बीस जनवरी को होने वाली है। बेरोजगार युवाओं के लिए सरकार ने जारी किया सुनहरा मौका। सभी बेरोजगार युवाओं के लिए खुशखबरी। जो भी युवा सरकारी नौकरी की तलाश कर रहे हैं, साथ ही साथ देश की सेवा करने की अपेक्षा रखते हैं, उनके लिए बिहार सरकार सुनहरा मौका लेकर आई है, जिसके तहत चार जनवरी से लेकर सोलह जनवरी बिहार के विभिन्न जिलों में सेना भर्ती परीक्षा का आयोजन किया जा रहा है, जिस, जिसके तहत अब तक कुल मिलाकर पचास हजार एक सौ नब्बे युवाओं ने आवेदन भरा है। राजद के शिवानंद तिवारी के बयान का भाजपा ने दिया जवाब। देश भर में जारी एन पी आर के मुद्दे पर राजद नेता और पूर्व सांसद शिवानंद तिवारी ने भाजपा को आड़े हाथों लिया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि एन पी आर ही एन आर सी की शुरुआत है। साल दो हज़ार तीन में भी अटल बिहारी वाजपेयी ने एन पी आर के जरिए एन आर सी को लाने की कोशिश की थी, जिसका जवाब भाजपा के विधायक संजीव चौरसिया ने देते हुए कहा है कि विपक्ष जानबूझकर एन पी आर के मुद्दे पर भ्रम फैलाने का काम कर रही है। विपक्ष यह बताएं कि मनमोहन सिंह ने अपने कार्यकाल में एन पी आर को लाने की बात कही थी या फिर नहीं कही थी।
Bihar S T E T के परीक्षा में प्रश्न पत्र खुलने का बनेगा video. S T E T दो हज़ार उन्नीस परीक्षा का आयोजन अट्ठाईस जनवरी को पूरे प्रदेश भर में किया जा रहा है, जिसके तहत इस परीक्षा में किसी भी तरह की गड़बड़ियों को अनदेखा करने के लिए सभी ऑब्जर्वर्स के सामने प्रश्न पत्र का बंडल खोलने की बात पर मुहर लगाई गई है। साथ ही साथ यह भी साफ कहा है कि प्रश्न पत्र खुलने के समय में उस बंडल का वीडियोग्राफी भी किया जाएगा ताकि किसी को किसी भी प्रकार की कोई आशंका न रहे। लंबे समय बाद नए लुक में नजर आए तेज प्रताप यादव। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव अक्सर अपने लुक्स को लेकर चर्चा में रहने रहते हैं। इसी क्रम में एक बार फिर से उनका एक नया लुक सुर्खियां बटोर रहा है। दरअसल तेज प्रताप यादव का नया लुक उन्होंने खुद अपने सोशल मीडिया हैंडल से शेयर किया है, जिसमें उन्होंने अपने बाल छोटे करवा लिए हैं और काफी नए अंदाज में नजर आ रहे हैं। काफी लंबे समय बाद तेज प्रताप यादव इतने छोटे बालों में नजर आए हैं। खबरों की माने तो तेज प्रताप यादव ने पत्नी ऐश्वर्या के मायके जाने के बाद अपने बाल छोटे करवाए हैं। अब चलिए बढ़ते हैं मौसम की खबरों की ओर। अभी फिलहाल ठंड से राहत मिलने की कोई उम्मीद नहीं है। ऐसे में आइए जानते हैं मौसम विभाग का पूर्वानुमान क्या कहता है। अरवल, सारण, Darbhanga, गया, किशनगंज, लखीसराय, मधुबनी, मुंगेर, patna, पूर्णिया, Begusarai, Bhagalpur, अररिया, बांका, शेखपुरा, सीतामढ़ी, जमुई, कटिहार, Madhepura, नालंदा, नवादा, सहरसा, Samastipur, सुपौल और कैमूर में ठंड का असर बढ़ेगा। साथ ही साथ कहीं बादलों का आना जाना भी लगा रहेगा। इसके अलावा हल्की धूप की संभावना भी बनी हुई है। तो वहीं मुजफ्फरपुर, खगड़िया, वैशाली, सीवान, रोहतास, औरंगाबाद, भोजपुर, बक्सर, ईस्ट चंपारण, गोपालगंज, वेस्ट चंपारण, जहानाबाद, शिवहर में भी सुबह के वक्त हल्की धुंध देखने को मिलेगी। इसके साथ साथ ठंड का असर बढ़ेगा तो कहीं कहीं बादलों का आना जाना भी लगा रहेगा। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव पाँच जनवरी को बाईस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम सैंतीस हजार एक सौ चौसठ रुपए था। वहीं चौबीस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम उनचालीस हजार सात सौ सैंतालीस रुपए था। वहीं अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो उनचास हजार चार सौ रुपए था। इसके अलावा राजधानी patna में पेट्रोल की कीमत उनासी दशमलव छह छह रुपए प्रति लीटर थी। वहीं डीजल सत्तर दशमलव सात चार रुपए प्रति लीटर था। सत्ता को लेकर रघुवंश प्रसाद ने दिया बड़ा बयान। राजद नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री रघुवंश प्रसाद ने सभी विपक्षी पार्टियों से भाजपा को हराने के लिए नई रणनीति अपनाने का ऐलान किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि भगवा रंग का निशान मिटाने के लिए सभी विपक्षी दलों को एक साथ आना अनिवार्य है। उक्त बातें रघुवंश प्रसाद यादव ने मीडिया से बातचीत के दौरान कही है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। तो आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, ठंड से बचने के लिए आप अपने घरों में कौन कौन से उपाय करते हैं, हमें कमेंट्स कर कर जरूर बताएं। अब तक के लिए इतना ही। बिहार जगत से जुड़ी तमाम खबरों को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो शेयर जरूर करें एवं बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें। धन्यवाद।